नेक्स्ट है हमारा आठवां दोहा, बिगड़ी बात बने ही नहीं, लाख करऊ किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। इसमें प्रस्तुत दोहे में हमें रहीम जी कह रहे हैं बिगड़ी बात बने नहीं। एक बार कोई बात बिगड़ जाती है, अगर मनमुटाव हो जाता है तो लाख करो किन कोय, किसी भी तरह का कोई भी उस पर काम किया जाए, कोई संबंध अगर उसके अंदर कोई शंका या कोई बात बिगड़ जाए तो लाख जतन करने पर भी वो वापस वैसी की वैसी नहीं हो सकती। तो एक बार बात बिगड़ जाती है तो लाख कोशिश करने के बावजूद भी वह ठीक नहीं की जा सकती। उसी प्रकार जैसे रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए, रहीमदास जी कहते हैं कि उसी तरह से जैसे जब एक बार अगर दूध फट जाए तो उसको कितना भी मथ मथले लेकिन उसमें से मक्खन नहीं आ सकता। तो वापस से देखते हैं कि प्रस्तुत दोहे में रहीमदास जी कह रहे हैं कि एक बार अगर कोई बात बिगड़ जाती है, मनमुटाव हो जाता है, तो कितनी भी कोशिश की जाए, लाख जतन करने के बावजूद भी वह वैसी की वैसी नहीं हो पाती। उसी तरह जैसे जब एक बार अगर दूध फट जाए तो उसे कितना भी मथ लिया जाए लेकिन उसमें से मक्खन नहीं निकल सकता क्योंकि वो फट चुका है। तो इस श्लोक में ये, सॉरी दोहे में ये बताया गया है। नेक्स्ट है, रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहां काम आवे सुई कहां करे तरवारी। रहीमदास जी कहते हैं कि बड़ी चीज के सामने छोटी चीज को तुच्छ बेकार नहीं समझना चाहिए, व्यर्थ नहीं समझना चाहिए, क्योंकि जहां कोई छोटी चीज काम आती है वहां जरूरी नहीं है कि बड़ी चीज का महत्व हो। अपने अपने महत्व के बारे में बात हो रही है कि रहीमदास जी कहते हैं कि बड़ी चीज देख ही बड़े को लघु न दीजिए डारी, बड़े चीज को देखने के बाद उसके सामने छोटी चीज को तुच्छ नहीं समझना चाहिए, बेकार नहीं समझना चाहिए। उसी तरह से जिस तरह से जहां काम आवे सुई, जहां सुई का काम है, छोटी चीज का काम है, वहां तलवार का कोई मोल नहीं है, वहां वो काम तलवार नहीं कर सकती जहां जो छोटी सुई कर सकती है। तो बड़ी चीज को देख करके छोटी चीज को तुच्छ, बेकार, व्यर्थ नहीं समझना चाहिए, चाहे वो सुई हो या तलवार। तलवार का अपना महत्व है, जहां काम आएगी वहां पे वो काम आएगी। सुई का अपना महत्व है, अगर सिलाई करनी तो सुई काम आएगी, वहां पे तलवार काम नहीं आएगी। तो इस तरह से रहीमदास जी ने बताया है।
नेक्स्ट है, रहीमन निज संपत्ति बिना कऊ न विपत्ति सहाय, बिनु पानी जो जलज को नहीं रवि सकई बचाए। जलज यहाँ पे कमल के बारे में बात हो रही है कि रहीमदास जी कहते हैं कि निज संपत्ति बिना, अपनी संपत्ति के बिना विपत्ति में कोई सहायक नहीं होता। हमारे पास अगर कोई चीज़ अवेलेबल है वो हमारे ही काम आएगी, चाहे वो बुरी स्थिति आने पर भी वही काम आएगी। तो अपनी संपत्ति के बिना कोई आपका नहीं है, आपकी बुरी मुसीबत में वही काम आएगी। जिस तरह से बिनु पानी जो जलज को नहीं रही सके बचाए, कि जब कमल खिला हुआ है तो पानी के बिना उस कमल वो खिल नहीं सकता, चाहे सूर्य उसको कितनी भी रोशनी दे करके, रवि यानी सूर्य कितनी भी रोशनी दे करके उसे बचाने की कोशिश करे, लेकिन अगर कमल के पास पानी नहीं है, पानी खत्म हो गया है, तो वो जीवित नहीं रह सकता। तो मुसीबत में उस कमल के पास उस पानी का अलग महत्व है, चाहे सूर्य कितनी भी रोशनी देकर उसको बचाना चाहे। वैसे ही कि मुसीबत के समय में कोई भी आपका साथ नहीं देता, अपना चीज, अपनी संपत्ति, अपना धन वैभव भी काम आता है। नेक्स्ट है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून। यहाँ रहीमदास जी कह रहे हैं कि पानी रखिए, पानी को बचा के रखिए, बिनु पानी सब सून, बिना पानी के कोई महत्व नहीं है, सब सूना है कि संसार में पानी को महत्व देना चाहिए। जल के बारे में यहाँ बात हो रही है कि तीन, अब यहाँ पे पानी को तीन अर्थ में बताया गया। फर्स्ट लाइन में तो पानी के बिना मनुष्य का कोई महत्व नहीं है, मनुष्य जीवित नहीं रह सकता, सब सूना है। पानी गए न उबरे मोती मानस चून। तीन अर्थों में यहाँ पे पानी का संयोग बताया गया है कि रहीम जी का कहना है कि जिस तरह आटे का अस्तित्व, चून यानी आटे का अस्तित्व बिना पानी के नहीं है, वो नरम नहीं हो सकता। मोती, मोती का मूल्य उसकी आभा के बिना, चमक के बिना उस मोती का कोई मूल्य नहीं है। उसी तरह मनुष्य को भी अपने व्यवहार में हमेशा पानी यानी विनम्रता, झुकना चाहिए, जिसके बिना उसका जीवन जीना व्यर्थ है। अगर उसके अंदर जीवन में झुकाव नहीं है, अगर वो अच्छे स्वभाव का नहीं हो सकता तो उसका जीना व्यर्थ है। तो यहाँ पे तीन अर्थ है, एक तो आटे संबंधित चून का पानी का महत्व, एक मोती उसकी आभा यानी पानी, मोती पर अगर पानी यानी अगर उसकी आभा नहीं है तो उस मोती का कोई मूल्य नहीं है, और मनुष्य के जीवन में अगर विनम्रता नहीं है तो उसका भी कोई महत्व नहीं है, वो जी नहीं सकता इस तरह के व्यवहार में। तो इस तरह से यहाँ पे पानी के महत्व को, अर्थों को तीन अर्थ से बताया गया है। अब ये दोहे तो कंप्लीट होते हैं, अब इस कुछ क्वेश्चन आंसर्स हम देख लेते हैं कि शॉर्ट में प्रेम का धागा टूटने पर पहले की बातें क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि प्रेम आपसी लगाव, आकर्षण और विश्वास के कारण होता है। यदि यह लगाव, आकर्षण, विश्वास टूट जाए तो पहले जैसा भाव हमारे मन में नहीं रहता है। एक बार अगर उस रिश्ते में दरार आ जाए तो वैसे वो नहीं जुड़ सकता जिस तरह से धागा टूटने पर अगर उसको हम जोड़ते भी हैं एक गिठान के द्वारा तो वो पूरी तरह से वैसे पूर्ण नहीं हो पाता। रहीम ने सागर की अपेक्षा पंक जल यानी कीचड़ रूपी जल को धन्य क्यों माना है? क्योंकि रहीम दास जी कहते हैं कि सागर को धन्य इसलिए नहीं कहा है क्योंकि उसका जल खारा होता है, वहां से कोई भी व्यक्ति हमेशा हर कोई व्यक्ति प्यासा ही वापस आएगा, वो अपनी प्यास नहीं बुझा सकता। उसकी तुलना में वो पंक जल यानी कीचड़ रूपी जल जिसमें कमल खिला हुआ है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसको पीकर छोटे मोटे जीव अपनी प्यास बुझा लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे बड़े और छोटे उसकी बात हो रही है महत्व की। ठीक है, एक को साधने से सबके सज जाते हैं, परमात्मा को साधने से अन्य सारे काम अपने आप हो जाते हैं। कारण यह है कि परमात्मा ही सभी चीज का मूल है, अर्थात मूल और जड़ को सींचने से फल फूल अपने आप ही उत्पन्न हो जाते हैं। उसी प्रकार परमात्मा यानी एक, यहाँ पे परमात्मा का अर्थ भी है और यहाँ पे लक्ष्य का अर्थ भी है। परमात्मा में हमें देखते हैं तो परमात्मा को अपनाने से, उसकी साधना करने से सारे काम सफल हो जाएंगे। ऐसे ही अगर एक साधना के बारे में बात करें तो हमें जीवन में एक लक्ष्य रखना चाहिए, उसके हिसाब से फिर सारे लक्ष्य हमारे पूर्ण होते जाते हैं। और हमारा ध्यान अगर अलग-अलग लक्ष्यों पे रहेगा या अलग-अलग पॉइंट्स में रहेगा तो हम एक को भी नहीं साध पाएंगे। तो आशा करती हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे और प्रस्तुत दोहे रहीम रहीम दास जी द्वारा जो दोहे हैं वो भी समझ में आए होंगे। तो आज का लेक्चर यहीं खत्म करते हैं। Thank you so much.